क्या अफीम खाने से हमारा वक्त बढ़ जाता है? बहुत से पुरुष कहते हैं कि अफीम खाओ डेढ़ दो घंटा, पाँच घंटा, चार घंटा, it is so amazing. अफीम कैसे आपके टाइम को बढ़ाता है और अफीम खाना कितना सही और कितना गलत है, पूरा डिटेल में बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को सारे पूरा अंत तक देखो। और अगर आप भी अफीम और सेक्स के बीच में कहीं भी कश्मकश में हैं तो ये वीडियो बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियोस आप तक ज़रूर पहुंचे। तो चलिए हम बात कर रहे थे कि अफीम खाने से क्या वक्त बढ़ता है। अफीम डेफिनेटली हमारे बॉडी के काफ़ी सारे न्यूरॉन्स में, जैसे हम बोलते हैं हमारी ब्लड सप्लाई या हमारे नर्व्स में, जैसे ब्रेन कुछ देख रहा है तो उत्तेजना होगी, उसको बहुत रिलैक्स कर देता है, जिसकी वजह से आप अंदर कर भी रहे हो या परफॉर्म भी कर रहे हो तो आपको कुछ मेजर सेंसिटिविटी या फ़र्क नहीं पता चल रहा, जिसकी वजह से जो आपका टाइम है वो बढ़ जाता है। कई लोग कहते हैं कि भाई बहुत ज़्यादा हम डेढ़ घंटे तक कर पाए, हम पाँच घंटे तक कर पाए, ऐसा नहीं है। कहीं ना कहीं अफीम आपके बॉडी को रिलैक्स करेगा, माइंड को रिलैक्स करेगा, ऊट पटांग के विचार नहीं आएंगे और आप पॉजिटिविटी या बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस की स्टेट में चले जाते हो। इसकी वजह से लोग क्या होता है कि करने से पहले लेते हैं और करने से पहले लेने पे उनका टाइम बढ़ जाता है और फिर उनको परफॉर्मेंस करने में भी मज़ा आता है। लेकिन अफीम का ज़्यादा इस्तेमाल करने से धीरे-धीरे आपके ब्लड फ्लो में प्रॉब्लम आती है और वो प्रॉब्लम आते ही आपकी जो नसें हैं वहाँ की सिकुड़ने लग जाती हैं और आपको तनाव की दिक्कत होने लग जाता है। इसलिए जो लोग ज़्यादा अफीम खाते हैं उनको धीरे-धीरे तनाव में दिक्कत होती है, प्लस उनको फिर आदत बन जाती है। सबसे बड़ी चीज़ है आदत, क्योंकि जब हम यहाँ पंजाब या इस तरह के बॉर्डर्स की बात करें तो अफीम को काली नागनी या नॉर्मल नामों से भी इनसे नाम से बुलाया जाता है, अलग-अलग गाँव में नाम है। ये सब क्या है, इनकी फिर आदत इतनी पड़ जाती है कि आदमी हमेशा सोचता है कि इसको लेके कर लूँ, इससे तो मज़ा आता है, ये तो टाइम बढ़ाता है। तो कहीं ना कहीं आपकी डिपेंडेंसी बढ़ती है और हर बार आप इसे लेते हो। महंगा डेफिनेटली आपको नशे में डाल रहा है, आपकी नॉर्मल फंक्शनिंग ख़राब कर रहा है और सिर्फ चंद सेकंड के प्लेजर के लिए आप इस पे बार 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 इसी को ध्यान में देते रहते हो और फिर प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं। धीरे धीरे तनाव की दिक्कत आती है, टाइम भी नहीं बढ़ता और एक्सेसिव यूज़ के कारण आपकी बॉडी खुद से टाइम बढ़ा ही नहीं पाती। जिसे हम बोलते हैं कि हमारा शरीर धीरे धीरे खुद इतना वीक होने लगता है कि बिना इनके इस्तेमाल के काम ही नहीं होता। और फिर 40-50 में इन लोगों का तनाव खत्म, टाइम खत्म और ऑब्वियसली शरीर और दिमाग तो खत्म ही। इसलिए अगर आप अफीम का आज सहारा लेके ये सब कर रहे हो तो ट्रस्ट मी आप अपने आप को धोखा दे रहे हो। बेटर ये है कि सही डॉक्टर का सलाह लो और अपनी बॉडी में आ रही प्रॉब्लम्स, अगर टाइम का कमी है, प्री मैच्योर इशू है, कुछ भी कमी है, इसको टाइम से ठीक करो, नहीं तो अफीम ये सब चीज़ें कभी काम नहीं करेंगी और आपकी जो अलमारी है और तिजोरी है उसको तो डेफिनेटली खाली कर देगी। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट्स को क्लियर कर पाई है। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आपका भी ऐसा कुछ एक्सपीरियंस रहा है तो उसे कमेंट सेक्शन में लिखें।
मेरी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं मुझे ज़रूर बताएँ कि वो कैसे आपको हेल्प करती हैं, ताकि मैं ये जो आपकी भाषा में आप तक पहुँचने की कोशिश कर रही हूँ, वो जो मेरा मुहिम है वो एटलीस्ट सार्थक हो पाए। मुझे आप चाहें तो इंस्टाग्राम या फेसबुक पे भी कमेंट कर सकते हैं, डॉक्टर नेहा ऑफिशियल।